हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया। भाई अगर किसी शो की टीआरपी अच्छी आ रही है और उसकी ह्यूमर फैलने लगे, ये शो तो बंद होने वाला है। तो यकीन मानिए प्रोडक्शन का तो दिमाग ख़राब होता ही होता है। जो वहाँ पे कास्ट मेहनत करती हैं उनका भी कहीं ना कहीं होता है यार, पॉपुलरिटी तो दूर की बात है, यहाँ पे तो जो है फैंस इसे ऑफ एयर की बात कह रहे हैं। ऐसे में किसी को टीआरपी के बारे में इतनी पता नहीं होता, लेकिन आज की डेट में सोशल मीडिया इतना एक्टिव हो गया है, हर कोई जानता है मेरे शो की टीआरपी ये है और इस वजह से ये बंद हो रहा है, टीआरपी कम है। अब बहुत कम ऐसा देखा जाता है कि अगर कास्ट छोड़कर जा रही है तो शो बंद कर दिया जाता है। पहले ये बहुत होता था क्योंकि पहले टीआरपी में इतना कंपटीशन नहीं होता था, पहले ओटीटी इतना नहीं होता था। हम बात कर रहे हैं गुम है किसी के प्यार के शो। भाई टीआरपी में तो इसने धमाल मचाया हुआ है और नंबर टू की पोजीशन इसने ली हुई है। अगर अनुपमा की टीआरपी बढ़ती है तो गुम की भी बढ़ती है, अगर अनुपमा की कम होती है तो गुम की भी कम होती है। चलिए ये तो टीआरपी वाले ही जाने या इनकी स्टोरी जाने कि भैया क्या होने वाला है। लेकिन बात आती है शो में जो है भैया सभी बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं। ऐसे में जो है आपकी प्यारी आयशा सिंह, जिसे आप जो है देख रहे हैं साई का रोल करते हुए, शूटिंग करते वक्त वो काफ़ी इंजर्ड हो गई हैं, उनके हाथ में फ्रैक्चर आ गया है, इसीलिए वो प्रॉपर शूट नहीं कर पा रही हैं। इसीलिए आपको फैमिली ड्रामा ज़्यादा देखने को मिलने वाला है। इसीलिए आपको जगपत और विराट जो है ज़्यादा देखने को मिलेंगे। कुछ पुराने सीन जो है ऐड किए जाएंगे जो विराट ने जो है अपनी सावी के साथ जो है बिताए हैं, जब उसे पता चलेगा कि वो उसकी बच्ची है। लेकिन उसी के बीच में एक न्यूज़ और आ गई है, भैया सोचा था पाखी को देखने को मिलेगा। वैसे फैंस पाखी को जब भी देखते हैं ट्विटर पे ट्रोल ही करते हैं। भाई एक पाखी तो है जो सीरियल की टीआरपी निकाल कर दे रही है, और अगर उसे ही फैंस ट्विटर पे ट्रोल कर रहे हैं तो भैया कुछ तो खूबी है उसमें। लेकिन चलिए वो तो भैया आप ही जाने आपको उसके अंदर क्या खूबी दिखती है। लेकिन बात आती है कि भैया उनकी रियल लाइफ में उनके जो दादू हैं वो एक्सपायर हो गए हैं, वो काफ़ी ज़्यादा दुखी हैं और ऐसे में तो वो शूटिंग कर ही नहीं सकती, तो अब वो मैडम भी शूटिंग नहीं करी है। तो भैया गुम पे तो जो है झटका लग गया है। ऐसे में टीआरपी का ज़्यादा ड्रामा हो रहा है और ऊपर से जो मेन लीड की एक्ट्रेस है, चाहे नेगेटिव है चाहे पॉजिटिव है, दोनों के साथ कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो गई है। आप किसे पसंद करते हैं और किसकी वजह से टीआरपी बढ़ रही है, कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए डियर लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।